नमस्कार मैं हूँ मिनाक्षी जोशी और अब हम शुरू कर रहें हैं मुकाबला नारी से नारि त्वות, माटा से मात्रित्व, पिता से पृत्रित्व, कृत से कृतित्व, व्यक्ति से व्यक्तित्व और हिंदू से हिंदुत्व क्या ये तत्व बोध नहीं? लेकिन मसला ये नहीं, मसला है हिंदू वर्सिस हिंदुत वका, सबसे बड़ा हिंदू कौन और हिंदुत वका तत्व बोध क्या? आज हम करेंगे मुकाबला इसी मुद्दे पर राजीव जेटली हमारे साथ जोड़के हैं बीजीपी प्रवक्ता मुकाबला में इंडिया टीवी में सबसे पहले अब है दूबे जी हिंदू आतंगवाद, हिंदू तालिबान, हिंदू पाकिफ्तान ये नरेटिव गड़ने वाले कॉंग्रेफी नेता और अब राहुल कांधिये कहते हैं कि हिंदूों की सरकार लानी हैं जी मिनाक्षी जी, मैं सभी मेरे साथी मित्रों को नमश्कार करता हूँ तब साधू संतों की रक्षा के लिए और धर्म की स्थापना के लिए में जन्म लूँगा मुझे एसा प्रतीत होता है कि राहुल गांधी जी ने वही क्रम प्रारंब किया है और भारती जनता पार्टी के लिए वेदों में कहा है आचार हीनम न पुनंती वेद वेद भी आचरन हीन लोगों को ठीक नहीं कर सकते आप राहुल गांधी जी ने बहुत अच्छी व्याक्या धर्म की की है देखिए भगवान शंकर के अनर्णी दो भक्त हुए है चनातर सकता में अभय जी मैं बहुत साधुवाद देती हूँ आपको गीता के दो बहुत ही अच्छे श्लोकों के साथ आपने अपने बाचीत की शुरुआत की लेकिन हिंदू आतंगवाद हिंदू तालिबान और हिंदू पाकिस्तान ये नरेटिव गढ़ने वाले कॉंग्रेसी नेता हैं और अब राहूल गांधी कहते हैं कि हिंदूओं की सरकार लानी हैं हिंदूत्व वादियों को भगाना हैं इसका क्या मतलब मैं समझू हाँ बिल्कुल हिंदूत्व वाद और हिंदू धर्म में अंतर है भारती जन्ता पार्टी के दो शिर्शस्त नेता नरेंद्र मोधी जी सारवजनिक मंचों से कह चुके हैं कि हिंदू धर्म नहीं है हिंदू जीवन पद्दती है अरे प्रधान मंत्री जी सब्ताचारी नहीं ये तो हमारे शंकराचारियों ने तय किया है मैं हिंदू धर्म की आस्था को मानता और महात्मा गांधी जी ने कहा है कि जो धर्म गाय की पूजा का प्रवरतन करता है वह किसी की रशन सहत्या का समर्थक कैसे हो सकता है भार्ति जनतापरi के लोग हट्या के समर्थन में संवीधान की शपत्त खाने वाले मंत्री लोगों के गले में माला पहन sarà है तो WAS व्याक्या हम करें उसे पहले अभे जी बहुत क्लियरली आप बताएए भारत विरोधी मुस्लिम आतंकवादियों और वामपंती आतंकवादियों से बड़ा खत्रा देश के हिंदू से है ये ये बहुत पुराना बयान नहीं है ये राहूल गांधी ने कहा था किसे अमरीकी र मंत्री हैं उन्होंने का दस लोगों को जानता हूं संग से जुड़े हुए जो लोग आतंकी गदी विद्यों में अमरीकी राज़्दू टिमोठी रोमर से 20 जुलाई आप ही ने रिपॉर्ट जारी की,ंग से 37 प्रतीशत जनता गरीबी रेखा के नीचे कर दी गए है उत्तर पृदेश में राहूल गांधी जब कहते हैं कि हिंदूों की फरकार लानी है और इसी पार्टी के नेता जब ये कहते हैं कि हम राम के अफ्तित्व को नहीं मानते तो आप कहते हैं कि हमें हिंदूों की फरकार लानी है मैंने आपके सामने तीन उधारन गंद दिये सिर्फ दस सेकंड मुझे और बाकी महमानों को भी समय देना है अभेदुबे जी मैं फिर आउंगे आपके पास अनुराग बदोरिया जी अनुराग बदोरिया जी यह गलत बात है अनुराग बदोरिया इसमें कोई दो रहे नहीं है अच्छाlier अँभा बन रहा है किसी कोई आप बताईये डिक्कत तो भारतील यहां पारटी को है वारती जनला पार्टी को है उसकी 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 इसकी उसकी क्रेट्ट ? क्रेड़ लेना है तो किसानों के लेनी की कोशिश करते हैं अपसे यह कहते हैं कि बनारफ हां काशी अंतिम दिनों में लोग जाते हैं अंतिम दिनों में लेकिन मैं सवाल क हुआ जवाब दीजिए अंतिम दिनों में काशी जाते हैं बहुत बढ़िया नरेंद्र मोदी काशी काए हैं ने अखिलें शादव की टिपनी है मेरे सवाल का आप जवाब दे तो बताईए ना मेरे सवाल का आप जवाब कितने में जवाब देना है मुझे जवाब दूगा हम इसी में खतम कर दें कि अनुराग जवाब दे होता चलिए आप अंतिम दिनों में काशी ही जाते हैं बहुत अच्छा है प्रधान मंत्री काशी अब बताईए कितना से केंड मुझे बोलना यह बता दीजिए मैं जवाब सब्सक्राब यह बता दीजिए मैं आपके मुन में जवाब देर अब आपके पास जवाब नहीं है इसले शॉ आप जवाब जवाब देना है वी से कंड विए जवाब दूंगा चलिए आप जवाब सोच लिए अरे जवाब सोच लिए जवाब देना है आप मेरे महमाने पूरा सुमय आपका बोलिए आप देखिए सवाल यह है उत्तर प्रदेश के अंदर में चुनाओ आ गया है भारती जनता पाटी के चुनाओ के जिनडे पर काम कर रही है कि उसे पता है उत्तर प्रदेश में उसने कोई विकास का काम नहीं कि अब बीजेपी परवक्तर पूछ लेजगा जिसका उन्होंने सिलेंगास किया हो उसी उन्हों धटन किया हो एक काम उन्होंने ऐसा नहीं किया और जहां राश्टिय अदर जी के बियान की बात है साफ साफ का जाता है कि चुनाओ का अंतिम पढ़ाओ है तो अंतिम यहां पर किसानों को जो रॉन दिया गया जिसके उपर आए साफ सोग ने रिपोर्ट दीये कि भाई जिन पर 302 की मुकदमे नहीं लगये उन पर मुकदमे लगाई और सारे अब लुकतों को 302 का मुकदमा लागा कि जेल के अंदर डालिए आज कोड के अंदर सुनवाई चल कैसे चर्चा होगे महिलाओं के उपर में अत्यचार हुआ चीरा हुआ अप इतनी बहसों में शामिल हुए हैं और उसके बाद भी आप ये कह रहें कि इन मुटों पर चर्चा नहीं हुई तो मुझे बहुत दुख के साथ ये कहना पड़ता है कि आपने फिर चर्चा में भाग सामने वाला चौर है वो तो बात नहीं करेंगे यहां पर जिस दर ही उसी मौते कर state प्रुपा जी मैं आपके पास आउंगी निकिन में को मुझे लगता है कि पहले राजीव जेटली को मौका मिलना चाहिए क्योंकि देखिए विरोध के दो स्वर उठ खड़े हुए हैं हिंदूओं की सरकार चाहिए हिंदुत्वादियों की सरकार नहीं चाहिए नहीं नि मिनाक्षी जी मुझे तो इस पैनल के उपर सभी हत्यारे नेदर आ रहे हैं मिलको भी साथ मिला करके विजे शंकरतिवाली जी को ले ले लिजिए और ये अपना अनुराग भदोड़या जी को ले ले लिजिए ये भी हत्यारे हैं कॉंग्रेस के परवक्ता बैठे है दूबे जी ये भी हत्यारे मिनाक्षी जी आप भी हत्यारे हैं आप से बड़ा जी और अनुराग जी बहुत सयम के साथ हम लोगों ने डिबेट को आगे बढ़ाया और जब तक एक व्यक्ति बोलता रहा उसके उपर किसी ने नहीं बोला अब राजीव जेटली बोल रहे है वाले लोगों को या तो इनकी अवाद को सुने दीजे या इनी से ब्लूवाली जिवारा राजीव जी आप अपनी बात रखें दर्शक सुन रहे हैं जिसे सुनना है दर्शक सुनेंगे मैंने तो मिनाक्षी जी बड़ी मांदारी से इस बात को रखा कि हम सब लोग हत्यारे हैं मैं भी हत्यारा हूँ आप भी हत्यारा ने आप गोर कीजेगा और यह जो अरूपा जी बैठी है यह सबसे बड़ी हत्यारा ने फरक के वल इतना है कि इन में से आदे लोगों आदे पीठे में चुरा गोपते और आदे लोग सार्थी पे चुरा गोपते हैं हत्यारा तो हिंदु ही आखिर विजा करके और हमारे पैनल के उपर मैं ढूंड रहा ता शैद को ऐसा अब्यक्ति निकल आए जो राहूल गांदी जी के राहूल गांदी जी के जात और धरम से जु अनुराग जी और अबैदुबे जी बारी बारी से सबको बात करने का मौका मिलेगा अगर आप चाते हैं कि आपको भी सुने दर्शक तो आपको भी अगले को मौका देना होगा दारअ परवाइ ये कि सीका भाषण का मंच नहीं है, ये भाषण का मंच नहीं है। ये राहूल गांधी जी ने काँ जो लुटें है। करें ली ऋफर कार थैंट जैड़ों और उन दो लेकर कुण दर गोन सो की हैश्मरें और पार रेले में परणा बालूम है उन्हें अबंपना धर्मण बालूम है जाएब काुन प्ट्रा स्वी संवlicht खिरकार और नात्रदे कर रचिशांता और अनुराग भदोरिया जी मुझे बाकी मेहमानों के पास भी जाना है अगर हम राजीम जेटली की बात नहीं सुनेंगे तो मैं किस बात पूरी करें समझ सीधी बात यह है कि समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस का कहना यह है कि आप हिंदू को धाल दनाकर हिंदुत्य वाद को आगे बढ़ा रहे हैं और इसका विकाफ से कोई केलेक्शन नहीं है अगर इतना अगर इतनी तखनी बात पार्टी तो आपको अब भी उठकर जाना चाया दाए पाकिस्तान के बात हुई थी गुर states यह इंडु तालिबन ही पाकिस्तान की बात हो रहे थी अब रूपा जी इस डिबेट को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं ममता बेनर्ची ने अभी बयान दिया उन्होंने कहा कि TMC का मतलब Temple, Mosk and Church मैं तो अभी तक सोचे थी कि TMC का मतलब त्रिन्मूल कॉंग्रिस है ये एक नई परिभाशा गढ़ने के पीछे क्या मकसद मिनाक्षी जी इतना देट तक नेशनल टेनिवीशन पे तूटू मीमे ये लग रहा था कि मैं कोई डिबेट में नहीं कोई कुछती के अखारा में बैठी हूँ इस डिबेट के सुनने के बाद देखिए मैंने सयन से सप्ता बात सुना है और मैं भी चाहूँगी कि जब मैं बोलू मुझे कोई इंटरप नहीं करें ये एक हल्दी डिबेट का सबसे बरा साहिए मिनाक्षी जी ये डिबेट सुनने के बाद मुझे आज मुझफर राजमी जी का एक शेर याद आ रहा है ये जब भी देखा है तारीक की नजरों ने लम्हे ने खता की थी सदियों ने सजा पाई आज मिनाक्षी जी इस देश का जो हालत है भारती जनता पार्टी देश को जाती धर्म और जो देश भक्ति के नाम पे जो चीज फैला रहे है ये देश में इसका असर आने वाले पीडी को पता चलेगा क्यूंकि ये बात जानना बहुत जड़ी ये बात हम लोग सब जानते हैं और आप भी जानते हैं और इस पैनल में जितने भी बैठे हुए हैं कि आप भी लेप इन सेक्यूलर इंडिया हमारे संबिधान आमको इस चीज का यह दिए है कि वी आर ओल सेक्यूलर लेकिन आज जब देश में महंगाई है देश में जीडीबी रेट ग्रोथ जीडीबी फॉल हुए है आज भूपमरी आज अनेंप्लॉइमेंट समस्या है इस चीज़ पर कोई चर्चा नहीं करके आज हमारे जो पार्टी की जो लीडर है हमारे बंगाल की मुख्य मिंत्री है यह तो बास सही है टीम सी एक कि चुनाव हो रहे हैं कम से कम 40% से ज्यादा महिला अरक्शन दिया है आज भारती जनता पार्टी के पास और हमारे पार्टी सेकुलर है इस चीज़ का नहीं हम त्रोनमूल करते हैं और हमें गर बेखे हमारे पार्टी के लेडर्शिप का नाम में मंता वेलेची जो हर जाती दर्ब के सभी को लेकर ये पार्टी को अच्छे से चला रहे हैं दो आपकी बार 200 पार्ट हुआ ही नहीं लेकिन बंगाल का जनता ने भारती जनता पार्टी को करारा जवाब दिया क्योंकि ये अपरूपाची आपने बहुत अच्छी बात बोली कि महिलाओं को सुक्सी ओना चाहिए और जाती धर्ब के नाम पर राजवनीती नहीं होना हुआ लेगाआ जहां पर बिकास लएगा जहां पर विक सर्कार करेंगे इसके लिए हम लोगों को जाती धर्म को राजनीती में लाना पड़ेगा अब मेरे सवाल आप सुने अगर बाती में विकास के मुद्धों पर राजनीती होनी चाहिए तो फिर ममता बेनरजी को यह क्यों कहना पड़ा कि टीमसी का नाम टेंपल मॉस्क इंचर्च है क्यों यह कहना पड़ा और बारत्य जंदा पार्टी जो है उनका ऐडेलोजी सिर्फ एक मिन्त अब रूपा जी आपके बात पूरी हो गई वीजे शंकर तिवारी विश्वा हिंदू परिशक से हमारे साथ एक और महमान जुड़े हुए हैं मिज़े शंकर तिवाली जी आज हिंदू की बात हो रही है, हिंदुत्व की बात हो रही है क्या हिंदुत्व की बात करना भारती राजनीती में गलत हो गया, क्या ये सेकिलरिस्म को खत्रा हो गया देखो मीनाक्षी मैं अभेजी के प्रश्ण के उत्तर थोड़ा सा समय देदे ना अभेजी ने यदायादा यदायदा धर्मर से गलानिर बहुत इभार थे अभित थानम धर्मर से तदात मानम सरजाहम में उसको चौपाईयों भी कहा गया है जब जब होई धर्म पिहानी बाढ़ई असीर अदब अविवानी तब तब ले प्रभु मनुसरीरा और प्रभु सजन पीरा ये दयानी सजन पीरा ये चौपाईयों भी कहा गया है लेकिन एक बात ये भी कही गईगी कलियूग में कोई भी भगवान साक्षात अवतार नहीं लेंगे संग्ये शक्ति कलियूग जिसके पास संगठन शक्ति होगी जिसके पास लोगों की ताकत होगी जिसके पास जन ताकत होगी वो ये जो अत्याचार करते रहें लोगों का उससे मुक्ती दिलाएंगे, लेकिन आज संगठन किसके पास है, संगठन किसके पास होगी, जो देश की बात करेगा, धर्म की बात करेगा, धर्म जियेगा, भूमी की बात करेगा, वो इस सारे संगठन की शक्ती के उनसार देश को बदलेगा, आज संगठन की शक्ती किसके प आज आपको नेता तो मानूंगा लेकिन मैं हिंदू की बात नहीं करता ये अभेजी बहुत विद्वान आदमी हैं मैं इसनकी संमान करता हूं लेकिन सभावी कैने नेता जी ने मांगा है कि मगरी की तीन तांगे तुनको करने पड़ेंगे आज आप देखें के इस देश में हिंदू कहना इन लोगों के लिए श्रम की बास होती थी आज यो टेंपल के साथ जोड रही है आज हिंदू समाज संगटित हो गया ताकत वर हो गया एखटा हो और आज आप देख रहे हैं कि तीनों के तीनों दल अपने को हिंदू कहलाने पर गर्व मेसूस कर रहे हैं यह जो दोहसार चौदा में कॉंग्रेस की कमिटी बने थी और एक एंटनी ने जो रिपोर्ट तयार की थी उसमें यह बात का साफ जिक्र था कि सौफ्ट हिंदुत्व की छबी से आपकी पाठी को नुकसान हो रहा है कहीं इसले तो नहीं राहूल गांधी अब मंचों से हिंदू और हिंदुत्व की बात कर रही है मिनाशी जी सनातन समय से समुचे विश्व का एक मात्र धर्म है जो सहिश्णु है हिंदू धर्म और जहां तक विजय शंकर तिवारी जी का प्रश्ण है तो विजय शंकर तिवारी जी मैं आगरा पुर्वा कहना चाहता हूँ यही दंब रावन को भी था, कि उसकी संगठन की शक्ती है, वो आताताई की वेतरा वेवार करने लगा था, भगवान प्रभुश्री राम और रावन दोनों शंकर के अनन्य भक्त थे, मगर रावन दंभी था, रावन सत्ता का भोगी था, रावन अन्याई था, क्योंकि वो हि राम और रावन पे ना जाएं, रावन का जबवद हुआ था, तब रावन ने भी राम के चरण बंदना की थी, इसलिए आप राम और रामायन और महा भारत पर ना जाकर आज की बात करें, राहु गांदी ती राम राजी की अवधारणा में विश्वास रखते हैं, राजी इसी बोलना शुरू करूंगा, ये दोना बुदोने कूच जाएंगे, बीच में और आपकी डिबेट खराब करेंगे, अब मैं अन्वाग जी से खास तोर पर बोलूँगा, वो काटते हैं आपको क्या बारवन बीच में, वो आपकी जेब में काटते हैं, आपको बीच में अब दूबाजी में अपने मीरी बात पुरी नहींने दी थी, मैंने केवल एकी बात बोली, मैं अपनी बात पर अभी बेढ देग हूँ, क्या उस मंच के उपर, क्या उस मंच के उपर इसलाम के उपर चर्चा हुई, क्या उस मंच के उपर महंगाई के उपर चर्चा हुई, क्या उस मंच के उपर महंगाई के उपर चर्चा हुई, सबसे आदा पेट्रोल महंगा तो कहां पर राजस्तान में, सबसे महंगी बिजली क पर तो राजस्तान में क्या उस महंगाई रहे लिए में महंगाई की चर्चा हुई चर्चा किस बात पर होई चर्चा इस बात पर होई कि मेरा परवक्ता अबे दूबे वो च्छाती में जो चाकू घूमते हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जो पीट पे चाकू घूमते हैं तो हम पे पीठ का लगा दिया आपको परजाती का लगा दिया और पीच में से निकल गए वो आप आगे में से लड़ाई करने के लिए मुद्धा यह है कि मैंने मिनक्षी जी को क्यों बोला हम सब हत्यारें उन्होंने डिकलेर कर दिया है पूरा राजस्तान पूरा देश का हिंदू पूरा उत्तर परदेश का जिंदू उसके ऊपर वो एक तमका लगा गये हैं यह लोग हत्यारें मैं बार-बार कोट करूँगा इस बात को और आप बताइए अगर आप राहूल कानीजी से पूछे आप राहूल कानीजी से पूछ के देखिए क्यों आपने दूसरे धर्मों कैसे बाटा जाए और आपने सहुलर ढूंड ली कि अभेध हुबे जी को तो हत्यारें डिक्लेर कर दीने सम्माल के साथ और भारतिये जंता पैट की विचारधारा पे चलने वाले लोगों को बोल दीजिए हत्यारें तो यह हैं लेकिन का तरीका अलग है तो हम लोग हत्यार ना इसलिए मैंने बोला आपको हर किसी को हत्यारा डिक्लेर करके और आप एक हत्यार को दूसरे हत्यार से लड़ा रहे हैं हम सब लोग हिंदू है इस चैनल पर वैट हुए हम सब को आपस में लड़ा दिया उन्हों ने और बताई आप भी लड़ रहे हैं अरे अपना जमीर सब्सक्राशी के विकास की पूरी क्रोनोलाजी बताई थी यह हिंदू बोट पाने का हत्कंडा नहीं तो और क्या है अन्य देखे भाईया हम तो जब से बच्पन से अपना फॉर्म भर रहा है बाकादा हिंदू लिखते हैं अगर नहीं लिखते होंगे दूसरे लोग जिप मेरे डिबेट की हत्या लेकिन ना करें उसका एंकर हत्यारिन नहीं हो सकते हैं मुद्धे पर बात करें चलिए अनुराग जी और आजीव जेकली जी देखे आपने अनुराग जी जोड़े थे अम जरा हाथ मैं जोड़ रही हूं मैं आप से यह कह रहे हूं कि काशी के विकासी क्रोनोलोजी भी तो अखिलेश यादव ने बताई आज यह हिंदू बोट पाने का प्रयास नहीं तो अनु समाज में नयाई की बात करते हैं समाज में वैक्ति के संवान की बात करते हैं समाज एक नयाई की बात करते हैं सभी के सभी अपने अपने धर्मों को पूरी तरह ने भाए इसके हम वकालत करते हैं लेकिने लोग क्या करते हैं यह वैक्ति की बात नहीं करेंगे जो कोविड क आब रूपा जी पर चलिखर नहीं are a Scholarsaran मूल याथ कर दोक्ति करें पराख स्च्ति वहुत जountना चाहते हैं । तुक्षन जी अनुराग जी अपरूपा जी भी अपना पर्फ टखना चाहते हैं लिए मैं थोड़ी से श्मीus numb अनुराग जी अनुराग जी ना में अपनी डिबेट की हत्याओने दूंगे आप सभी लोग अगर इसमें चिलाने लगेंगे तो मैं ये होने नहीं दूंगे अप रूपा जी अपरूपा जी मैं आ रही हूं अपरूपा जी देखें लिए अंतर क्यूं यह अंतर खड़ा किया जा रहा है देखें मिनाक्षी जी मैंने पहले ही कहा आपसे कि देखें यह भारत जो है यह हम लोगों का सबका नेशन है यहां पर यह जो डिवाइड डिवाइड रूल पॉलिसी नहीं होना चाहिए यह मैंने पहले ही कहा कि यह सेक्यूडर इंडिया है आज देखें बारती जन्ता पार्टी का एक ही टू आइडिलोजी है वह है विकास माने आपका पॉलराइजेशन का आइडिलोजी जो है जो है जो अच्छे दिन के वादे दिखाये उसके पूरे नहीं है उसके पूरे नहीं हुए तो आज जो है अपना सत्ता और कुर्सी बचाने के लिए ये लोग धर्म का सहारा ले रहे हैं अपनी सरकारबनाने के लिए और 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 अपने अपने उपर एक्जिन क्यों ले रही थी जिस उद्योग पति के ओपर एंजाम लगा जाता था कि भारतिय जनता पार्टी उन्हें फाइदा पहुंचाती है तो उसके उपर उंगली किसे उठाई वो TMC की सांसद ने उठाई और जब TMC की सांसद ने उठाई तो मुम्तब इनर्जी ने उनके उपर कारेवाई करने शुरू कर दी अरे बाई जब आप लोग इलजाम लगात अब दीदी उसी उध्योग पती से क्यों मिल रही थी आप उताई मुझे और आप भी किसांसद ने क्यों उठाई को इसलिए उठाई को कि आप उन्हें बताया नहीं था इन्वेश्ट मैं जब आप उन्हें ब्सक्राइब कोई रहा सिङला में ब्सक्राइब जांद ब्सक्राइब है o मैं तो इससे आगे बढ़कर ये पूछती हूँ क्योंकि आज हिंदुत्व की बात हो रही है तिवारी जी क्या परेशानी अगर राहूल गांधी ये कहते हैं कि हिंदू की सरकार लानी है प्रियांका गांधी अगर जाकर मंदिर मंदिरों के दर्शन करते हैं क्या दिक्कत है उनकी आस्था है उनका आस्था का विशय है और आप खुश हो जाएए कारण कहा कि यहीं रहूल गांधी हैं जो हिंदू को आतंकवादी कहते थे भगवा को आतंकवादी कहते थे और यहीं सब प्रवक्ष्टा बैठे हुए जो कहते थे कि हिंदू सब्द वेदों में तो तो वेदयों में ने लिखा तो हिंदु शब्द आया कहां से तो मैं इसको अधी अधी आज राहू गांधी जी वेदयों में लिखा, सुनिया उटको मानती नाती है मम्ता बनर जी भी नहीं लिखा दुनिया मानती है तो जिस चीज को दुनिया मानती है उसको आज राहूल गांदी जी ने सुईकार कर लिया कि हम हिंदू हैं मम्ता बनर जी ने सुईकार कर लिया टेंपल के नाते कि हिंदू है यह आज हिंदू इन्होंने सुईकार किया यह हि प्रशाद मौरेता कुछ महिनों पहले दिया गया एक बयान याद आ रहा है, 60 फीसद हमारा है और 40 में बटवारा है, उसी 60 फीसद में बटवारे की अप्रियास हो रहा है, यह राजनीती है और यह राजनीती में दिखाए देता है, और बदलती भी रहती है राजनीती, बहुत बहुत धिन्यवाद आप सभी महमानों का हमारे साथ मुकाबला में शामिल होने के लिए, इंडिया टीवी हर वक्ट हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें, इंडिया टीवी न्यूस, गूगल प्ले स्टोर या अप स्टोर पर